हेलो एवरीवन, मेरा नाम पूजा मालविया है और मैं आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज का ये वीडियो है सेट नंबर थ्री, जो इम्पॉर्टेंट वन लाइनर है। बीपीएससी के एग्जाम्स को टारगेट रख के ये वन लाइनर्स मैंने बनाए हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स है, छोटे छोटे वीडियोस हैं और आपको ये बहुत ज़्यादा एग्जाम के समय में मदद देंगे। आप इनको एक दो बार सुन लेंगे तो आपको याद हो जाएंगी चीज़ें और आपके एग्जाम्स में आपके क्वेश्चंस जो है वो सॉल्व हो जाएंगे। आज का ये वीडियो खास है क्योंकि आज का एक नंबर पक्का है, क्योंकि इस वाले सेक्शन से एक ना एक क्वेश्चन ज़रूर फंसेगा। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और चैनल के वीडियोस को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। साथ ही साथ लिंक जो है टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में है, आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी आके जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी अपडेट्स आपको मिलती रहती हैं कोई भी वीडियो से रिलेटेड। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। और इससे पहले कि अगर दो सेट्स आपने नहीं देखे हैं, मैंने दो सेट्स ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं, तो आप देख सकते हैं कि साथ में साइड में मैंने बैनर भी लगाया हुआ है और लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो उन दो वीडियोज़ को भी आप ज़रूर जाकर देख लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। तो आज का जो ये इंपॉर्टेंट वन लाइनर है, ये इंपॉर्टेंट डेज और उनकी THEMES हैं। हमारे एग्जाम्स में डेज और THEMES से रिलेटेड क्वेश्चंस हर बार हर गवर्नमेंट एग्जाम में एक ना एक ज़रूर आता है। तो कुछ इंपॉर्टेंट THEMES जो मुझे लगी वो मैंने यहाँ पे लिखी है, अभी कुछ बच जाएंगी तो सेकंड वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहली थीम क्या है। बिहार का एग्जाम है तो बिहार की थीम जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और सबसे पहली ही ज़रूरत है। तो सबसे पहली थीम है थीम बिहार दिवस, जो कि 2023 का है। बिहार दिवस की थीम जो थी वो थी युवा शक्ति बिहार की प्रगति, ठीक है। इसीलिए आप लोग के इतने रिक्रूटमेंट्स युवा शक्ति के हिसाब से हो रहे हैं, ठीक है। तो इसको देखो, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? बिहार दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है और इसकी थीम है इस बार की वन वन वन, मतलब एक सौ ग्यारहवां जो है बिहार दिवस इस बार मनाया गया है। इसकी थीम है युवा शक्ति बिहार की प्रगति। नेक्स्ट है थीम ऑफ लेप्रोसी डे। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्स में मैंने ये क्वेश्चन देखा है। चलिए आइए देख लेते हैं। इसका है जो 29 जनवरी को मनाया जाता है लेप्रोसी डे, इसकी थीम है एक्ट नाउ एंड लेप्रोसी, ठीक है। नेक्स्ट आता है थर्ड, राष्ट्रीय मतदान दिवस। ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आसपास इलेक्शंस चल रहे हैं। अभी अभी आप एग्जाम देने जाएंगे तो उससे पहले ही कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं किसी ना किसी स्टेट्स में इलेक्शंस हुए हुए होंगे और अभी आने वाला भी है इलेक्शन, तो आपको मतदान दिवस इसलिए जानना ज़रूरी यहाँ पे हो जाता है, ठीक। ने इसका जो है 25 जनवरी को ये राष्ट्रीय मतदान दिवस जो है वो मनाया जाता है। इसको भारत चुनाव आयोग भारत चुनाव आयोग द्वारा इसको ऑर्गेनाइज किया जाता है। बात है इसकी थीम की, तो वोटिंग जैसा कुछ नहीं, मैं ज़रूर वोट दूंगा। ये क्या है, एक स्टेटमेंट टाइप की, एक स्लोगन टाइप का है कि वोटिंग जैसा कुछ नहीं, मैं ज़रूर वोट दूंगा। तो ये क्या है, इसकी थीम है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, क्योंकि आप शिक्षा विभाग में जा रहे हैं तो आपके लिए ये थीम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसके लिए इसकी थीम है invest in people and prioritise education.
ठीक है, तो इसकी अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की थीम क्या है? Invest in people and prioritise education. इसको मनाया जाता है 24 जनवरी को। नेक्स्ट आती है प्रवासी भारतीय दिवस। ठीक है, प्रवासी भारतीय दिवस, इसका क्या है थीम, जो कि 8 से 10 जनवरी के बीच में मनाया गया। और प्रवासी अमृत काल में भारत के प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदारी। ठीक, नेक्स्ट है विश्व हिंदी दिवस। विश्व हिंदी दिवस जो ये है 10 जनवरी को मनाया गया। हिंदी पारंपरिक ज्ञान ज्ञान के कृत्रिम बुद्धिमत्ता, तो ये क्या हो गई इसकी थीम, हिंदी पारंपरिक ज्ञान के कृत्रिम बुद्धिमत्ता। नेक्स्ट आता है नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, इसको मनाया गया 24 जनवरी को। ठीक है, तो आपको ये सब याद करने पड़ेंगे। नेक्स्ट आ जाते हैं कुछ पर्यावरण से रिलेटेड THEMES इंपॉर्टेंट, जो कि बहुत ज़्यादा एग्जाम्स में पूछी गई हैं, कई बार पूछी गई हैं। तो सबसे पहला है विश्व पर्यावरण दिवस, world environment world environment day, जो कि हमारा होता है कब? 5 जून को होता है। इसकी थीम जो है वो है सॉल्यूशंस टू प्लास्टिक पॉल्यूशन, मतलब प्लास्टिक पॉल्यूशंस को ख़त्म करना, उसके लिए क्या सॉल्यूशन हो सकते हैं, उसकी निजात को देना। नेक्स्ट है वर्ल्ड वाटर डे, 22 मार्च को मनाया जाता है। जल और स्वच्छता संकट को हल करने के लिए परिवर्तन में तेजी लाना, तो ये क्या है, इसकी थीम है। नेक्स्ट है विश्व पृथ्वी दिवस। विश्व पृथ्वी दिवस जो कि 22 अप्रैल को मनाया जाता है। इन्वेस्ट इन अवर प्लैनेट, ये क्या हो गई, इसकी थीम हो गई। Invest in our planet, English में भी वही है और हिंदी में भी वही है। नेक्स्ट आ जाती है विश्व ओजोन दिवस। विश्व ओजोन दिवस इसको मनाया जाता है 16 दिसंबर को। ठीक है, इसकी थीम क्या है? Montreal protocol, fixing the ozone layer and reducing the climate change. मतलब ओजोन लेयर को फिक्स करना, मतलब जो वो झिल्ली कम होती जा रही है उसको कम ना होना, उसको फिक्स कर देना, भाई अब बस रुक जाओ, और क्लाइमेट चेंज को बचाना, रिड्यूस करना। ठीक है, इंटरनेशनल वन दिवस, इंटरनेशनल वन दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च को मनाया जाता है और इसकी थीम क्या है? वन और स्वास्थ्य। तो ये कुछ 12 THEMES थी और 12 DAYS थे जो मेरे हिसाब से मुझे इंपॉर्टेंट लगे। मैंने आपको वन लाइनर के फॉर्म में इसको कर दिया। आप एक दो बार इसको टू एक्स स्पीड में भी सुन लेंगे तो आपके दिमाग में कहीं ना कहीं रहेगा, आप ऑप्शंस देखते ही इसको टिक कर देंगे। और चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आपको काफ़ी यहाँ से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस, आपके काम के वीडियोस आपको ज़रूर मिलेंगे। तो चलिए, thank you so much for watching this video, thank you.